नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज का जो हमारा लेक्चर रहने वाला है वो यूपीपीसीएस का जो एग्जाम होने वाला है और बीपीएससी का एग्जाम होने वाला है, प्री का एग्जाम, उसके लिहाजे से बहुत ही महत्वपूर्ण लेक्चर रहने वाला है। Current Affairs का टॉपिक है रिपोर्ट एवं सूचकांक। देखिए जो क्वेश्चन आएँगे मैं उन्हीं के बारे में डिस्कस करूँगा। 2024 में अभी पेपर होने वाला है और एग्जाम जो क्वेश्चन पेपर है पहले से ही बन चुका होगा। तो इसमें से जो रिसेंटली अभी जो रिपोर्ट या फिर इंडेक्स जो भी पब्लिश किए गए हैं उनसे क्वेश्चन नहीं आएगा। देखिए 2023 के ही जितने भी रिपोर्ट और इंडेक्स हैं वही पब्लिश किए जाते हैं। जैसा कि मैंने पीवाईक्यू एनालिसिस की सीरीज में मैं सारी चीज़ें एनालाइज करके आपको सारी चीज़ें क्लियर करके बताता हूँ। देखिए पीवाईक्यू जब मैंने चेक किए थे 1996 से 2023, 2023 तक, तो इसमें से हर साल का जो इंडेक्स अगर क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो एक साल पीछे का क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसीलिए मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 2023 के जितने भी इंडेक्स हैं उसमें भारत की रैंक क्या है और पहला स्थान किसका है और जारी करता कौन है, कौन सी इंस्टीट्यूट है या फिर कौन सा जो संस्थान है जो जारी करता है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगी, साथ ही साथ में व्हाट्सएप, व्हाट्सएप पर भी आपको ग्रुप में प्रोवाइड करा दी जाती है। ExamWave ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा, वहां पर यूपीपीसीएस के लिए बहुत सारी पीडीएफ बिल्कुल फ्री में अवेलेबल हैं और ये वाली पीडीएफ भी आपको ExamWave ऐप पर मिल जाएगी, टेलीग्राम पर भी मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी लिंक दी गई है, वहां से आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए क्या है पहला जो सूचकांक है, वैश्विक समावेशिता सूचकांक है 2023। इसको कौन जारी करता है? इसको जारी करता है अवरिंग और बिलोंगिंग इंस्टीट्यूट यानी ओबीआई। अवरिंग और बिलोंगिंग इंस्टीट्यूट द्वारा ये जारी किया जाता है। भारत की रैंक 117 है, 129 देशों में 117वीं रैंक है और प्रथम स्थान किसका है? न्यूजीलैंड का है। वैश्विक पेंशन सूचकांक 2023 को एमसीजीपीआई जारी करता है, जिसमें 47 देश पार्टिसिपेट करते हैं, करे हैं और 45वीं रैंक किसकी? भारत की है। नीदरलैंड का पहला स्थान है। वैश्विक भूख सूचकांक 2023 कंसर्न वर्ल्ड वाइड और बेल्ट हंगर हेल्प द्वारा जारी किया जाता है। इसमें 111वीं रैंक है, 125वीं रैंक लास्ट रैंक है और 111वीं किसकी है? भारत की रैंक है। इसमें प्रथम स्थान इसलिए नहीं दिया गया है क्योंकि कई कंट्री एक साथ इसमें प्रथम स्थान, जैसे कि 30 से 40 या फिर 20 से 30 कंट्री, मतलब बहुत सारी मैनी, मैनी कंट्रीज इसमें पहला स्थान हासिल किया है, इसीलिए इसमें पहला स्थान नहीं दिया गया। तो ये क्वेश्चन पूछा भी नहीं जाएगा कौन सा पहला, क्योंकि 30 से 40 कंट्री को याद करना बहुत ही नामुम-, नामुमकिन है कि 30 से 40 कंट्री याद कर लीजिए और उसमें बताइए वैश्विक भूख सूचकांक में किसका पहला स्थान है।
एक और रिपोर्ट है ग्लोबल रिमोट वर्क इंडेक्स 2023, इसको नॉर्डलेयर जारी करता है, जिसमें भारत की रैंक 108 देशों में 64वें नंबर पर है और डेनमार्क का पहला स्थान है। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 विश्व बौद्धिक संपदा संगठन WIPO द्वारा जारी किया जाता है और इसमें 40वां स्थान है, यानी 40वीं रैंक है भारत की, 132 देशों में 40वीं रैंक है। स्विट्जरलैंड का प्रथम स्थान है, किसका? स्विट्जरलैंड का। विश्व के सर्वश्रेष्ठ देश, देशों की रिपोर्ट 2023, इसमें 87 देशों में भारत की रैंक 30 है और स्विट्जरलैंड का पहला स्थान है। वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट 2023 विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किया जाता है, जिसमें 146 देशों ने पार्टिसिपेट किया, जिसमें भारत की रैंक 127 है और आइसलैंड की रैंक पहली है। विश्व प्रतिभा ranking 2023 institute for management development IMD द्वारा जारी की गई है और 64 देशों में यह 56 नंबर पर भारत की स्थिति है और स्विट्जरलैंड का पहला स्थान है। ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2023 यह भी विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किया जाता है, जिसमें से 120 देशों में 67वीं रैंक किसकी है? भारत की है और डेनमार्क की पहली रैंक है। सतत विकास रिपोर्ट यूएनएसडीएसएन द्वारा जारी किया जाता है और यह 166 देशों में 112वें नंबर पर भारत की स्थिति है, फिनलैंड का पहला स्थान है। वैश्विक शांति सूचकांक 2023 institute for economics and peace जारी करता है इसको। एक देशों में 126वां स्थान भारत का है, जिसमें आइसलैंड का पहला स्थान है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2023 रिपोर्ट्स विदाउट बॉर्डर्स क्या है? 180 देशों में 161वां स्थान पर भारत है और नॉर्वे का पहला स्थान है। विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2023 यूएनएसडीएसएन द्वारा जारी किया जाता है, इसमें 137 देशों में 126वें नंबर पर भारत है और फिनलैंड, यहाँ पर फिन कर लीजिए, फिनलैंड का पहला स्थान है। वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 institute of economic and peace द्वारा जारी किया जाता है। एक देशों में तेरहवां स्थान किसका है? भारत का आतंकवाद सूचकांक में। अफगानिस्तान का पहला स्थान है, मतलब सबसे ज्यादा आतंकवाद यहाँ पर है अफगानिस्तान में। चुनावी लोकतंत्र सूचकांक 2023 वी डैम संस्थान द्वारा जारी किया जाता है और एक देशों में 108 नंबर पर भारत की स्थिति है, डेनमार्क का पहला स्थान है। Global fire power index 2023 global fire power द्वारा जारी किया जाता है, जिसमें 145 देशों ने पार्टिसिपेट किया और चार चौथा स्थान भारत का रहा, वहीं अमेरिका का स्थान पहला रहा। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 हेनले और आई आईएटीए द्वारा जारी किया गया है। 199 देशों में 80 नंबर पर भारत है और सिंगापुर का पहला स्थान है। ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2023 विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किया जाता है। 120 देशों में सड़सठ नंबर पर भारत है और स्वीडन का पहला स्थान है। वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक 2023 आईएमडी द्वारा जारी किया जाता है। चौसठ देशों में 40वें नंबर पर भारत है और डेनमार्क का पहला स्थान है। विश्व डिजिटल प्रतिस्पर्धा रैंकिंग 2023 आईएमडी द्वारा जारी की जाती है रैंकिंग और चौसठ देशों में उनचासवें नंबर पर भारत की स्थिति है, अमेरिका का वहीं पहला स्थान है।
ग्लोबल यूनिकॉर्न इंडेक्स 2023 हुरुन और तीसरा स्थान किसका है? भारत का है। अमेरिका का पहला स्थान है, वहीं अमेरिका का पहला स्थान है। अंतर्राष्ट्रीय आईपी इंडेक्स 2023 उस चैम्बर ऑफ कॉमर्स, तो यह 55 देशों में 42वें नंबर पर भारत का है और अमेरिका का पहला स्थान है। देखिए पीवाईक्यू एनालिसिस से ये जितने भी क्वेश्चन बनते हैं मैंने उनको सभी को डिस्कस किया है। यहाँ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं और एक दो रैंक और रहेंगे उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे। पहले कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी देनी है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। पीडीएफ के लिए आप हमें व्हाट्सएप पर भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और व्हाट्सएप के साथ साथ आप हमारे एग्जाम वेब ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं, वहां से आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। व्हाट्सएप के लिए आपको seven nine zero five four zero seven four double zero पर कांटेक्ट करना है। यहाँ से आपको कंप्लीट पीडीएफ मिलेंगी, बिल्कुल फ्री में मिलेंगी ये पीडीएफ। जो भी यूपीपीसीएस और सेवनटीन्थ बीपीएससी के लिए जो पीडीएफ होंगी वो आपको बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड कराई जाएंगी, जो भी पीडीएफ रहेंगी। और हमारा ये वादा है कि 70 प्लस क्वेश्चन आपको हमारे पीडीएफ से मिल जाएंगे। जितने भी हमारे टॉपिक्स जिनको हम कवर करने वाले हैं वहां से आपको 70 प्लस क्वेश्चन डिस्कस होंगे, बिल्कुल यहाँ से बिल्कुल मिलेंगे आपको। देखिए अगला क्या है सूचकांक, इंडेक्स कौन सा है? जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में German Watch and New Climate Institute और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क द्वारा जारी किया जाता है, जिसमें 8वें नंबर पर भारत की स्थिति है। डेनमार्क चौथे नंबर पर। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक ये चौथा जो है, चौथा, जो चौथा है लास्ट वाला जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक कौन से नंबर का? चौथा है। और जलवायु प्रदर्शन सूचकांक परिवर्तन सूचकांक 2024 वाला ये भी फोर्थ नंबर का है, जिसमें भारत की क्या रैंक है? सातवीं रैंक है। German Watch, New Climate Institute और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क द्वारा ये जारी किया जाता है। इसकी पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel पर मिल जाएगी। Telegram channel की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहां से आप इसकी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। Telegram channel पर मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्या दिया गया है, लिंक दिया गया है, वहां से चैनल को ज्वाइन करिए और पीडीएफ को हासिल कर लीजिए और इसको रिवाइज करिएगा। यहाँ से एक क्वेश्चन 100% आने वाला है, एक क्वेश्चन आपका यहाँ से जरूर बनेगा, जरूर बनेगा एक क्वेश्चन, तो इसको आप लोग अच्छे से रिवाइज करिए। एक क्वेश्चन बनेगा जो कि आपके मार्क्स को आगे बढ़ाएगा। चलिए मिलते हैं इसे अगले शानदार टॉपिक में, जिसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना होगा। अगला जो टॉपिक रहने वाला है वो है संविधान के स्रोत। संविधान के स्रोत के बारे में पढ़ेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक से दो क्वेश्चन आपको यहाँ से भी देखने को मिलेंगे। उसके बाद हम आर्टिकल यानी अनुच्छेद के बारे में पढ़ेंगे। एक पीवाईक्यू के जो क्लास है आर्टिकल को लेकर वो मैं कर चुका हूं। अब हम क्या है आर्टिकल, जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल होंगे उसकी क्लास को आगे करेंगे। आर्टिकल से क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं, 3 से 4 क्वेश्चन एवरेज हर साल पूछे जा रहे हैं, 3 से 4 क्वेश्चन। तो यहां से आप ये समझ लीजिए, अगर पॉलिटी के आठ या नौ क्वेश्चन या ग्यारह या बारह क्वेश्चन आ रहे हैं ना, तो पांच से छह क्वेश्चन आपको आर्टिकल से ही संबंधित देखने को मिलेंगे। तो आर्टिकल तो जरूर पढ़िएगा। पॉलिटी का सेवेंटी परसेंट या सिक्सटी परसेंट मान के चलिए, सिक्सटी परसेंट आपका सिलेबस आर्टिकल से ही पूछा जाता है। आर्टिकल से बहुत ज्यादा क्वेश्चन आते हैं और देखिए कहीं ना कहीं आर्टिकल छिपे भी रहते हैं, तो उनको जरूर आप लोग पढ़िएगा कि किस प्रकार से क्वेश्चन में आर्टिकल छिपा हुआ है और क्वेश्चन पूछ लिया जाता है घुमा के, उसका जो क्या है एक कॉन्सेप्ट बना दिया जाता है आर्टिकल का। तो आर्टिकल को जरूर पढ़िएगा, ध्यान से पढ़िएगा। उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और बेल आइकन को प्रेस करना होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।